Space the world of interior की तरफ से आप सबको दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। दिवाली आने में अब थोड़े से ही दिन बचे हैं, लेकिन मेरा अगला वीडियो अब दिवाली के बाद ही आएगा। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपनी पूरी टीम की तरफ से आप सबको दिवाली और आने वाले वर्ष के लिए बहुत सारी बधाई और शुभकामनाएँ दे दूँ। मुझे उम्मीद है आने वाला साल हम सभी के लिए बहुत ही खुशियाँ और उम्मीदों से भरा हुआ होगा। हर रंग कुछ कहता है। इस सीरीज़ में मैं आपसे लगातार रंगों के बारे में कुछ न कुछ बात करती रही हूँ। आज ये स्पेशल त्यौहार के एपिसोड वाले दिन एक स्पेशल रंग को मैंने चुना है। अगर मैं आप लोगों से ये पूछूँ कि दुल्हन किस जोड़े में सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है या आपके इमेज में कौन सा ऐसा रंग है जो दुल्हन के रंग की ड्रेस के रंग से या उसके पूरे अटायर के रंग से जुड़ा होता है, तो अधिकतर लोगों के मन में एक ही रंग का नाम आएगा, वो है लाल रंग। किसी को प्यार में अगर आपको गुलाब पेश करना है तो आप लाल गुलाब ही ढूंढते हैं ना, और वो हार्ट शेप बलून्स जो कि वैलेंटाइन डे पे बहुत बिकते हैं। प्यार का रंग लाल है तो गुस्से का रंग, आपके मोबाइल फ़ोन का जो इमोजी है जो बड़ा गुस्से वाला है, देखिए कितना लाल गुस्से से भरा हुआ चेहरा है उसका। तो ये तो बड़ा डायनामिक कलर है। प्यार का भी यही रंग और गुस्से का भी यही रंग, दोनों ही जो हमारी यिन और यांग है या जो दोनों हमारी एनर्जी के रूप हैं वो एक ही रंग में समाये हुए हैं। ये हमारा primary कलर भी है, सबसे प्योर कलर है, किसी भी रंग के दो रंगों के मिलन से नहीं बना है, इसीलिए इस खास रंग को मैंने चुना है आज के इस एपिसोड में आपसे बात करने के लिए। इंद्रधनुष के जो सात रंग हैं जो कि वायलेट से शुरू होते हैं और रेड पे ख़त्म हो रहे हैं, इन सात रंगों में से जो रेड कलर है उसकी इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा होती है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि ये सबसे दूर से दिखने वाले कलर्स में से हैं, इसीलिए जहाँ पे भी खतरे का निशान हो वहाँ पर रेड कलर को यूज़ किया जाता है। वो खोपड़ी क्रॉस बोन्स वाली जो ऐसी सभी इलेक्ट्रिक जो पोल्स लगे होते हैं जहाँ ट्रांसफार्मर्स होते हैं उस पर बनाई जाती है। जितने भी हमारे फायर फाइटिंग के जो इक्विपमेंट्स होते हैं, जो हमारे यहाँ पूरा सिस्टम लगाया जाता है, उसमें भी सारे पाइप्स रेड कलर के ही होते हैं। इसकी वजह यही है कि ये दोनों चीज़ों को दर्शाएंगे, एक तो ये कि ये कुछ खतरे का भी है, इससे दूर रहा जाए, और दूसरा ये कि ये दूर से ये भी बता देगा कि यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर पानी मिलेगा, अगर आग लगी है तो इसको यूज़ करिए।
तो ये जो लाल रंग है, इतना डायनामिक और इतना ख़ास रंग है, इस रंग के साथ अगर आपको काम करना है तो थोड़ी सावधानी ज़रूर रखनी है, ताकि आप इसकी जो अच्छी एनर्जी है ना, जो इसकी पॉजिटिविटी है, उसको यूज़ करें। इस लाल रंग की आ, से जुड़ा एक किस्सा भी है मेरे पास। कुछ सालों पहले मैं एक हाउस रेनोवेशन प्रोजेक्ट में काम कर रही थी। उस फैमिली में मेरे क्लाइंट थे, उनकी वाइफ और उनके तीन बच्चे, उनकी बेटी और बेटा कॉलेज में पढ़ते थे और एक बेटा स्कूल में पढ़ता था। बेटी सबसे लाडली थी और लाडली होने के साथ साथ थोड़ी सी ज़िद्दी भी थी, पर यह भी है कि उसका जो भी इंटीरियर का वो वर्क था उस बच्चे की ज़िद की वजह से ही कराया जा रहा था घर पे। तो सब कुछ तय हुआ, ड्राइंग्स वगैरह सब क्लियर हुआ बात। मेरा हमेशा से ये है कि जब मैं किसी हाउस प्रोजेक्ट में काम करती हूँ तो मैं उन लोगों के पर्सनल कलर चॉइस को ज़रूर पूछती हूँ। अगर मैं कमर्शियल प्रोजेक्ट में काम कर रही होती हूँ तो उनके लोगो या उनकी कंपनी का कलर, इसके बारे में ज़रूर ध्यान रखती हूँ कि वो क्या बताना चाहते हैं। तो जब मेरा इस पे भी बातचीत चली, मैंने उस बच्ची से भी पूछा कि बेटा आपका पर्सनल कलर क्या, आप अपने कमरे को किस तरह से देखना चाहते हो? तो उसका फेवरेट COLOR RED था और उसने कहा कि मैम मुझे मेरा रूम रेड कलर में ही चाहिए। उस समय तो उसके पेरेंट्स कुछ नहीं बोले, लेकिन वो दोनों शाम को फिर मुझसे मिलने आए और उन्होंने कहा कि मैम जो हमारे ज्योतिषी हैं उन्होंने ये कहा है कि इसका कमरा जो है वो रेड कलर में मत बनाइएगा क्योंकि इसका मंगल काफ़ी तेज़ है और इसका गुस्सा भी बहुत आता है। तो आ, उन उन्होंने ये बात कही है कि ऐसा ना होए। मैंने उनसे कहा कि देखिए, एक डिज़ाइनर के तौर पर मेरे पास या तो कोई लॉजिक होना चाहिए कि मैं किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए मना कर रही हूँ। अगर किसी का फेवरेट कलर है तो मैं एकदम उसको मना तो नहीं बोल सकती। या तो आप अपने बच्चे को समझा सकते हैं और नहीं तो फिर आप मुझ पे भरोसा रखिए, मैं इस कलर के साथ में इस तरह से वर्क करूँगी कि आपकी बेटी भी खुश रहेगी और जो प्रॉब्लम आप बता रहे हैं उसका भी हम सलूशन कर सकेंगे। उस समय का जो ये प्रोजेक्ट है मेरे पास, तब उस समय पे इस तरह डिजिटल कैमराज या नहीं हुआ करते थे, तो ये प्रिंट फॉर्म में ज़रूर कुछ फ़ोटोज़ हैं जिसे मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ।
उस बेटी के हमने रूम को डेकोर करने के लिए फिर मैंने रेस्पबरी रेड कलर को चुना था। रेस्पबरी रेड बहुत ही ठंडा, मीठा और प्यारा सा रेड कलर है और उस कलर को चुनने के बाद उस कमरे को डिज़ाइन किया। उसको वो कलर बहुत पसंद आया और वो बहुत खुश थी अपने रूम्स को लेकर के। वैसे भी लड़कियाँ मेरी बहुत फेवरेट हैं और मैं ये हमेशा चाहती हूँ कि वो खूब खुश रहें क्योंकि वो आगे भी उतनी ही खुशियाँ बिखेरती हैं। तो आज को वो बहुत ही प्यारी सुंदर सी बैंकर हो गई है, बड़े शहर में रहती है और बहुत ही अच्छी पर्सनालिटी के रूप में उसका व्यक्तित्व उभर करके आया है। रंगों की इस बड़ी मज़ेदार जर्नी में कई बार इस तरह के ऐसे अनुभव मिलते हैं जिसमें हमें ये समझा करके जाते हैं कि रंग कोई सा भी हो, कुछ खराबी या बुराई नहीं है, बस उसके किस तरह से आपको उपयोग में लेना है, बस उसी पे ही आपको सोचना है। मैं उम्मीद करूँगी कि इस छोटी-छोटी बातों में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आप लोगों के लिए भी ज़रूर छुपा होगा, जो आप लोगों के काम भी आएगा और आप लोगों को पसंद भी आएगा। फिर से आप सबको दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।